या आप जो लाइन में सबसे पीछे बैठे हैं खड़े हैं उनकी मदद करो या फिर लाइन में जो सबसे आगे बैठे हैं उनकी मदद करो और हमारी जो सरकार है और किसी भी स्टेट में देख लीजिए यूपिया की सरकारों को देख लो हमारी सरकार किसानों की मजदूरों की गरीब लोगों की बेरोज़गार लोगों की इनकी मदद करती है खदान अदानी जी को दी जाते हैं एरपोर्ट अदानी जी को दी जाते हैं पोर्ट अदानी जी को दी जाते हैं कानून बनाए जाते हैं किसान के खिलाफ जो कानून बनाए गए वो कानून अदानी जी की मदद करना हिमाचल प्रदेश में आप जाईए सेप का पूरा पूरा बिजनस अदानी जी के हाथ में जमू कश्मीर जाईए वहाँ पे सेप का बिजनस अदानी जी के हाथ में नमस्कार मैं दौला शर्मा और आप देखना सुरू कर चुके हैं SPN 9 News यहां पर 36 गड़ में चुनाव होने हैं और उस चुनावों को लेकर लगातार राहुल गांदी तयारियां करते हुए नजर आ रहे हैं उन्होंने 36 गड़ में अपनी एक जनसभा करी जहां पर उन्होंने केंज सरकार यानि मोधी सरकार को वहां पर घेरते हुए नजर आए साथी साथ अडानी अंबानी के मामले पर भी उन्होंने केंज सरकार को घेरा और यहां पर कहा कि उनके घोटालों की जांच क्यों नहीं होती जैसे कि इसलवार तरीके से हम रादिस्थान में देख रहे है कि एडी की तावड़ तोड जो है कारवाई वहां पर हो रही है और ठीक चुनाफ से पहले यह कारवाई होना कही ना कहीं संदे से देता है कि यहां पर जो है किसी ना किसी के सारे पर यह सभी कारवाई होती हुई नजर आ रही है और यह चुनाफ से प्रेरित कारवाई नज उसके उपर बड़े सवाल यहाँ पर राहुल गांदी उठाते हुए नज़र आते हैं, साथे साथ किसानों की बात यहाँ पर करते हुए नजर आते हैं और अपील करते हैं यहाँ पर लोगों से कि वापिस जो है, चतिसगड़ में कॉंग्रेस सरकार को दौराया जाए? क्योंकि यहां पर बीजेपी हर तरीके के मापडेंड अपनाती हुई चतिस गड़ में नजर आ रही है कि किस तरीके से कॉंग्रेस की सरकार गिरा कर यहां पर विधानसवा चुनावों में अपनी धाक जमाई जा सके क्योंकि 2024 में लोगसवा का चुनाव यहां पर करीब है और उसे पहले पाँच विधानसवा चुनावों में बीजेपी जादस चुनाव यहां पर जीतना चाहीगी अपने राज्यों को अपने पास लेना चाहीगी जिससे लोगसवा चुनावों में काफी मदद जो है उन राज्यों से मिल सके और लोगसवा सीटे यहाँ पर उनके खाते में आ सके लेकिन यहाँ पर राहुल गांदी लगातार हमला मारते हुए मुदी सरकार पर नजर आ रहे हैं सबसे पहले आपको सुनाते हैं कि इस जन्सवा में राहुल गांदी ने किस तरीके से मुदी सरकार को यहाँ पर बड़ा चैलेंज दिया हमने आप से दो तीन बड़े वाइदे किये थे किसानों को अपनी मेहनत का सही फल उनका कर्जा माफी बिजली बिलहाफ यह वाइदे हमने आप से कही थे और जहां आप से वाइदे कर रहे थे तो हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री और बीजेपी के बड़े बड़े नेता ऐसे स्टेज से हर रोज कह रहे थे कि यह वाइदे पूरे नहीं हो सकते और जैसे ही हमारी सरकार बनी ऐसी मीटिंग में पांच साल पहले हमने कहा था जैसे हमारी सरकार बनेगी समय नहीं लगेगा एक दम जो हमने वाइदे किये हैं उनको हम पूरा करेंगे और खुशी से मैं कहता हूँ कि जिस काम को बीजेपी ने कहा था कि नहीं किया जा सकता उस काम को हमने दो घंटों में करके दिखा दिया पूरे प्रदेश को दस हजार करोड रुपे किसानों का कर्जा माफ बिजली बिल हाफ किसान नियाई योजना तेईस हजार करोड रुपे 26 लाग किसानों को मजदूरों को 7 हजार रुपे पांच लाग मजदूरों को 7 हजार रुपे हर साल तक्रीबन 660 करोड रुपे हमने दिये देखे सरकार चलाने के दो तरीके होते हैं आप किसी भी सरकार को देखो दो ही तरीके होते हैं एक तरीका कि आप प्रदेश के या देश के सबसे अमीर लोगों को फाइदा पहुंचाओ और दूसरा तरीका आप देश के या प्रदेश के सबसे गरीब लोगों की मदद करो यही दो तरीके हैं और तीसरा तरीका है नहीं लोग कहते हैं कि भाईया नहीं तीसरा तरीका होगा सबकी मदद नहीं सीधी जी बात है या आप जो लाइन में सबसे पीछे बैठे हैं खड़े हैं उनकी मदद करो या फिर लाइन में जो सबसे आगे बैठे हैं उनकी मदद करो और हमारी जो सरकार है और किसी भी स्टेट में देख लीजिए यू पिया की सरकारों को देख लो हमारी सरकार किस्टानों की मजदूरों की गरीब लोगों की बेरोजगार लोगों की इनकी मदद करते हैं उनकी सरकारे जो है बड़ी बड़ी बाते करते हैं मगर अंत में अधानी जी की वो मदद करते हैं आप देखिए देश के आलत देखिए भगेल जी ने कहा खदान अधानी जी को दी जाते हैं एरपोर्ट अधानी जी को दी जाते हैं पोर्ट्स अधानी जी को दी जाते हैं कानून बनाए जाते हैं किसान के खिलाफ जो कानून बनाए गए वो कानून अधानी जी की मदद करने के लिए हिमाचल प्रदेश में आप जाएए सेब का के हाथ में तो जो भी वो करते हैं अदानी जी के लिए देश के सबसे बड़े दो तीन उद्योग पतियों के लिए करते हैं और जो भी हम करते हैं हम किसानों के लिए करते हैं मस्दूरों के के लिए करते हैं आदिवासियों के लिए करते हैं दलितों के लिए करते हैं पिछड़ों के लिए करते हैं सीधी जबात मन्रेगा देख लीजिए हम मन्रेगा लाएं लोकसभा में प्रधान मंत्री ने देश के सब मजदूरों का अपमान किया कहा कि मन्रेगा बिल्कुल बेका प्रोग्राम है बोचान का दिकार हम लाए कर्जा माफी हमने की कि क्यों क्योंकि हम जानते हैं कि जब तक हम गरीमों की मदत नहीं करेंगे कंजोर लोगों की मदत नहीं करेंगे तब तक ये देश खड़ा नहीं हो सकता ये देश प्रगति नहीं कर सकता है अब देखिए 36 गड़ में हमने वाइदा किया था 2500 रुपे प्रति क्विंटल सही बात है सही बात है ना आज क्या रेट है आज 2500 है क्या कितना ज्यादा कितना है 2640 और यहां सारे लोग जानते हैं कि आज 2640 है कांग्रेस पार्टी ने वाइदा किया था 2500 का और आने वाले समय में जाके वो 3000 तक पहुँचेगा सब जानते हैं पुरा प्रदेश जानता है तो सुना आपने यहां पर किसानों की बात उन्होंने कही किसानों के जो कालिक कानून मुदी सरकार ने बनाए थे उनके उपर बात करी यहां पर किस तरीके से मुदी सरकार ताना साही दिखा रही है और किस तरीके से राजियों को जीतने के लिए जो परियोजना यहां पर अपनाई जारी है बीजेपी की तरफ से किस तरीके से यहां पर सेंटरल एजेंसियों का इस्तमाल किया जा रहा है उसके ओपर बड़े सवाल यहां पर राहुल गांदी खड़े करते हुए नजर आया है और साथ साथ 2024 के लिए बड़ी चुनौती राहुल गांदी देते हुए नजर आए और अडानी अंबानी का मामला यहाँ पर फिर दुबारा उन्होंने उठाया है कि किस तरीके से यहाँ पर किसानों के करज माफ नहीं करते, छोटे बिजनिसमेन के करज माफ नहीं करते, लेकिन अन्डानियवानी के करजे जो हैं यहाँ पर माफ कर दी जाते हैं 2024 से पहले राजनीती पूरी तरीके से गरमा गई है जिसका असर विधान सबाचुनावों में देखने को मिल रहा है बाकी और भी ऐसी खबरे जानने के लिए देखते रहिए SPN 9 News धन्यवाद